साई की बात। बच्चे, मैं तुम्हें अद्भुत दर्शन दूँगा मेरे बच्चे, अद्भुत दर्शन मिलेंगे तुम्हें मेरे। तुमने मुझसे कहा है ना, इच्छा जताई है ना कि साईं मुझे आपके दर्शन चाहिए। तुम्हारी जो आस है, जो तुम्हारी इच्छा है, वो ज़रूर पूरी होगी। तथा अस्तु मेरे बच्चे, तुम्हें ज़रूर मेरा आशीर्वाद प्राप्त होगा, तुम्हें ज़रूर मेरे दर्शन प्राप्त होंगे मेरे बच्चे, ज़रूर होंगे। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हें कहा है ना, कभी भी किसी से उम्मीद मत रखा करो। किसी से उम्मीद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे बच्चे, कोई ज़रूरत नहीं है। जब मैं हूं ना तेरे लिए तो किसी से उम्मीद मत रखा कर। जब तेरा साईं है, जब तेरा बाबा बैठा है ना, तो तुझे किसी की ज़रूरत नहीं है मेरे बच्चे, किसी की नहीं। जब तुझे लगे ना कि तू अकेला है, तो एक टक मेरी आंखों में देखना मेरे बच्चे, तुम्हें देखना, तुम्हें सब दिखाई देगा कि तुम्हारा बाबा तुम्हें देख रहा है और तुम्हारे कर्मों को भी नाश कर रहा है, काट रहा है मेरे बच्चे। तुम्हें समझ में आएगा, जैसे तुम अपने बाबा की ओर प्यार से निहारते हो ना, उसी तरीके से मैं भी तुम्हें देखता हूँ। देखो मेरी ओर, तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारा बाबा भी तुम्हें उसी नज़रों से देखता है जिस नज़रों से तुम अपने बाबा को निहारते हो, उसी नज़रों से मेरे बच्चे मैं भी तुम्हें देखता हूँ। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ कि जल्दबाजी में मेरे बच्चे कोई भी फैसला मत ले लेना, सोच समझ कर लेना मेरे बच्चे, सोच समझ कर। और सुनो, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ, तैयार हो जाओ मेरे बच्चे, तैयार हो जाओ। ये शिरडी तुम्हें बुला रही है मेरे बच्चे, ये पावन धरती तुम्हें पुकार रही है, आ जाओ मेरे बच्चे, तुम्हें बुला रही है मेरे बच्चे, तैयारी कर लो। और सुनो, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ कि तुम्हारे द्वार पर मेरे बच्चे कोई आएगा, कोई प्यासा आएगा मेरे बच्चे, उसकी प्यास ज़रूर बुझाना मेरे बच्चे, ज़रूर उसे पानी पिलाना ज़रूर करना मेरे बच्चे, उसे लौटाना मत। और सुनो, आज मेरे बच्चे साईं सच्चरित्र का अध्याय पंद्रह पढ़ो। आज पढ़ना मेरे बच्चे, तुम्हें को समझाऊंगा, कोई संकेत दूंगा। और सुनो, मैं तुमसे कहना चाहता हूँ, क्यों इतनी गहरी सोच में डूब जाते हो? उसके बारे में क्यों सोचते हो जिसने तुम्हें धोखा दिया, तुम्हारे साथ फरेब किया मेरे बच्चे? ये सोचो कि जो हुआ अच्छे के लिए हुआ, तुम बच गए मेरे बच्चे। तुम्हारे बाबा ने तुम्हें रास्ता दिखाया, तुम्हें सच्चाई दिखाई, सच्चाई से अवगत कराया, तुम्हें बचाया मेरे बच्चे, नहीं तो बहुत भारी नुकसान का सामना तुम्हें करना पड़ता। तो मेरे बच्चे, इसका शुक्र किया करो कि जो हुआ अच्छे के लिए हुआ। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हारी जो कीमती चीज़ किसी ने ले ली है ना मेरे बच्चे, किसी ने तुमसे ले ली है और वो तुम्हें बताता नहीं है ना, तो चिंता मत करो, उसे वो बहुत भारी पड़ेगा और उसे वो तुम्हें वापस देनी होगी, देनी होगी मेरे बच्चे। याद रखना, कोई भी किसी का हक नहीं मार सकता और मेरे बच्चे का तो बिल्कुल नहीं मार सकता। मैं मारने नहीं दूंगा, किसी कीमत पे नहीं मारने दूंगा।
और कुछ मेरे बच्चे तो बहुत बहादुर हैं और तुम हार नहीं मानते हो। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, आखिरी उम्मीद तक तुम लड़ते हो और यही तुम्हारे अंदर सबसे बड़ी खूबी है। शाबाश मेरे बच्चे, तुम कभी भी किसी भी परिस्थिति से हारते नहीं हो, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हारा बाबा तुम्हारे साथ है, हर चीज़ में तुम्हारे साथ खड़ा है। तो यही विश्वास मेरे बच्चे मुझे भी बहुत अच्छा लगता है, मुझे भी बहुत भाता है मेरे बच्चे, मुझे बहुत प्रसन्नता मिलती है तुम्हारा ये विश्वास देखकर अपने साईं पर। और सुनो, जो तुम नई ज़िंदगी की तरफ बढ़ोगे ना मेरे बच्चे, तुम उसमें अकेले नहीं होंगे, डरना मत, तुम्हारा साईं तुम्हारे साथ होगा और मैं तुम्हें गिरने नहीं दूंगा मेरे बच्चे, नहीं गिरने दूंगा। भरोसा रखना अपने साईं पर। और सुनो, जिस सोच में तुम डूबे हुए हो ना, जिस चिंता में तुम मगन हो, तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि क्या करना है, उसका समाधान मैं तुम्हें जल्द से जल्द दे दूंगा मेरे बच्चे, बिल्कुल चिंता मत करना। और सुनो, तुम्हें एक मौका मिलने वाला है मेरे बच्चे, एक मौका, एक नया अवसर मेरे बच्चे, उसे जाने मत देना। तुम एक बहुत लंबे सफ़र पर निकलने वाले हो और बहुत अच्छा है तुम्हारे लिए, बहुत अच्छा। जो मैंने तुम्हारे लिए लिखा है, जो तुम्हारे लिए सोचा है मेरे बच्चे, उस पर चल पड़ना और उसे जाने मत देना मेरे बच्चे। और सुनो, याद रखो मेरे बच्चे, जो होता है अच्छे के लिए होता है मेरे बच्चे, जो भी होता है। तो क्यों और क्या मत पूछा करो मुझसे, सवाल मत किया करो मेरे बच्चे। जो तुम्हें रास्ता दिखाया है उस पर चलना शुरू करो। अभी तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा, लेकिन आने वाले भविष्य में तुम सब समझ जाओगे, मेरी लीला समझ जाओगे। यही तो तुम्हारे साईं की लीला है और तुम्हारे साईं की लीला न्यारी होती है, बहुत अद्भुत होती है मेरे बच्चे। खुश रहो, बहुत सारा प्यार मेरा। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।